हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। जीएस न्यू कार्ड में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। आज हम बात करेंगे NIOS D.El.Ed versus B.Ed को लेकर बड़ी खबर है। आपका ये सम्मानजनित पेपर जो कि ऑल इंडिया में दैनिक जागरण पेपर में पूरी चीज़ बिल्कुल क्लियर आज डिफाइन की गई है B.Ed को लेके। उसके बाद NIOS D.El.Ed के छात्रों की भी बड़ी खबर भी क्या है, और दूसरी बात हम बात करेंगे B.Ed प्राथमिक में शामिल किया गया। अब आपको बता दें यही जज सुप्रीम कोर्ट है जो जजमेंट दे रहा है कि B.Ed को पीआरटी से बाहर किया जाए। अब यही सुप्रीम कोर्ट है जो कह रहा है कि B.Ed को प्राथमिक में शामिल किया जाए। दोनों केस में देखिए पेचीदा कैसे जजमेंट है। अब आपको इसको समझना है कि आने वाले NIOS D.El.Ed के छात्रों क्या कुछ इसमें फ़ायदा मिलेगा। बिल्कुल बहुत सारा फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि अगर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट कहता है कि B.Ed को प्राथमिक से बाहर किया जाए तो वही B.Ed कहे, वही सुप्रीम कोर्ट कह रहा है B.Ed को प्राथमिक में शामिल कर दिया जाए। अब आप देख सकते हैं टीटी पास B.Ed प्रशिक्षित प्राथमिक स्कूलों में बनेंगे सहायक अध्यापक। आप देख सकते हैं अगर ये न्यूज़ जैसे भी है दैनिक जागरण ने छाप रखी है, अगर ये ऐसा होता है तो भारत के प्रत्येक राज्यों में से B.Ed को प्राथमिक से बाहर किया गया, यही सुप्रीम कोर्ट 11 अगस्त के फैसले से। अब यही सुप्रीम कोर्ट D.El.Ed को या NIOS D.El.Ed को बाहर किया और कह रहा कि B.Ed प्राथमिक में शामिल होगा। अब सोचिए एक साथ दो दो फैसले एक ही केस पे, एक तरफ B.Ed को बाहर किया रहा है और D.El.Ed को शामिल किया, दूसरी तरफ NIOS D.El.Ed को बाहर किया, B.Ed को शामिल किया, तो कैसा हो सकता है? ये मैटर बिल्कुल समझने पेपर, पेपर में आप देख सकते हैं बाकायदा बिल्कुल इसमें स्पष्ट क्लेरिफाई किया है। उत्तराखंड में B.Ed टीटी प्रशिक्षक प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक बनेंगे, योग्य होंगे। वहीं पर NIOS D.El.Ed के पकड़ने वाले छात्र शिक्षकों को शामिल नहीं किया जाएगा, ऐसा मंगलवार में के पेपर में, कल के पेपर में कहा, मंगलवार के पेपर में स्पष्ट रूप से सुप्रीम कोर्ट ने कहा। उत्तराखंड में विशेष सुनवाई के दौरान इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट ने उनके 18 महीने का जो D.El.Ed कोर्स था उसको इनवैलिड करार देते हुए इनको आगे आने वाली भारतीय प्राथमिक शिक्षा में शामिल न करने की बात कही गई है। दूसरी चीज़ आपको ये देखिए, अगर उत्तराखंड में B.Ed प्रशिक्षित टीटी पास करके सहायक अध्यापक बनते हैं तो इसका मतलब अगर B.Ed करने वाले प्राथमिक में वहाँ शामिल हो जा रहे हैं तो इसका मतलब भारत के प्रत्येक राज्य में B.Ed शामिल होना लगा। लेकिन अभी आप देखिए बिहार शिक्षक भर्ती में B.Ed को नहीं शामिल किया गया, अनेक हर एक हाई कोर्ट में B.Ed को लेकर मैटर चल रहे हैं। अब वही सुप्रीम कोर्ट जजमेंट आता है NIOS D.El.Ed, चलिए हम कहते हैं NIOS D.El.Ed को आप शामिल नहीं कर रहे हैं, लेकिन B.Ed किस आधार पर शामिल कर रहे हैं, आपकी ही कोर्ट में ऐसा हुआ। तो इसको लेके बड़ा ये पेपर मैंने बहुत अच्छी तरह छाप रखा है कि अब वही सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट का वही जजमेंट है जो कि एक तरफ B.Ed को शामिल कर रहा है, दूसरी तरफ क्या कह रहा है, B.Ed को बाहर किया। जो कि आप देखा देखेंगे ग्यारह अगस्त का फैसला बहुत ज़्यादा दिन चला कि B.Ed को बाहर के B.Ed वाले बहुत स्ट्रगल किए, फिर भी उनको भी शामिल नहीं किया। लेकिन उत्तराखंड में अब B.Ed को शामिल करने की बात की जा रही है। अब वो केस जीत रहे हैं क्योंकि अगर NIOS D.El.Ed कहीं केस हारा है तो क्या हो रहा है, B.Ed जीता है, तो इसका मतलब B.Ed प्राथमिक में शामिल होगा। अब ये खबर यही खबर है। दूसरी चीज़ पेपर में ये कहा गया है, सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को दिया गया कि फैसला उत्तराखंड में लंबित B.Ed प्रशिक्षित बेरोजगारी और शिक्षा के जगत में लाभकारी फैसला है। इस फैसले से टीटी पास B.Ed अभ्यर्थी स्कूलों में बनेंगे सहायक अध्यापक। अब बताइए, सुप्रीम कोर्ट का दो फैसला, एक ही अलग अलग फैसला कैसे? उसमें कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने ही पहले 11 अगस्त के फैसले में कहा कि एनसीटी के गजट रद्द करके B.Ed को प्राथमिक में नहीं शामिल करेंगे। अब यहीं पर फैसला दोबारा आता है। अब आप देख सकते हैं कि NIOS D.El.Ed को बाहर वो योग्य नहीं है, D.El.Ed के समकक्ष नहीं है, उनको उनके फैसले को उत्तराखंड के नैनीताल के फैसले को खारिज कर दिया जाता है और B.Ed को जीत मिलती है और B.Ed इसका मतलब सहायक अध्यापक बनेगा। अगर B.Ed वहाँ सहायक अध्यापक बनेगा तो इसका मतलब भारत के प्रत्येक राज्य में B.Ed भी पीआरटी में शामिल हो जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट के दोनों केस एक ही जैसे हैं, लेकिन अब जजमेंट अलग अलग। आपको ये समझ लेना है इसमें कि अगर B.Ed वहाँ शामिल हो गया उत्तराखंड में तो इसका मतलब भारत के प्रत्येक राज्य में B.Ed भी शामिल होगा। तो उसी आधार पर अगर ऐसा होगा तो NIOS D.El.Ed को इसमें फ़ायदा क्या होगा, क्योंकि NIOS D.El.Ed भी एनसीटी के गजट या एमएचआरडी के गजट के आधार पर किया है, तो उनको भी कहीं ना कहीं फ़ायदा मिलेगा। इसका मतलब ये केस रिव्यू पिटीशन में जाएगा, रिव्यू पिटीशन से उनको कहीं ना कहीं इस चीज़ को लाभ मिलेगा। अभी कुछ मुद्दे ऐसे थे जो कि रखे ही नहीं गए, तो ये सारी खबर थी। अगर आप वीडियो पसंद आता है चैनल को लाइक करें, कमेंट्स करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और शिक्षक भर्ती से किसी भी अपडेट के लिए आप चैनल से जुड़ सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद साथियों, नमस्कार, have a nice day, good day सभी को। Thank you all of you.